तो स्वागत है आप बच्चों का आपके यूट्यूब चैनल cwh online study support में तो आज mathematics का जो कोश्चन हुआ है उसका स्टेंडर्ड का सेट 1, 2, 3, 3 तीनों ही सेट्स का मेहां पर objective का solution करने वाला हूं तो हमारे साथ वीडियो में बने रहे हैं तो सुरू करते हैं आज का ये वीडियो और जो basic mathematics वाले हैं वह भी उनका भी वीडियो जल से जल आ रहा है चली तो पहले सुरू करते हैं ये वीडियो और solution आप मिला ले देखे सबसे जल्दी solution लाए गया है पहले देखिए मैं set 3 ले आगे पिछे हो जाए तो आप कमेंट बॉक्स में आ सकते हैं चले तो सुरू करते हैं मीन दिया हुआ है मीडियन दिया हुआ है तो बल्कुल सही है set 2 में question 3 में है next question को चलते है quadratic equation दिया हुआ है इसके roots जो है real है और distinct है तो real roots के लिए जो होता है real और distinct distinct root के लिए जो होता है वो हमारे discriminant का value जो होता है वो greater than 0 होता है तो b²-4 is greater than 0 तो b² का value हो गया b का value माइनस 4 तो माइनस 4 का square माइनस 4 into a का value 1 और c का value के ओके इस greater than 0 तो अब यहां पर देखे 4 का 16 और greater than यहां पर 4 के जो है जो 4 के को जब हम इधर कर देंगा तो 4 के less than की तरफ आ जाएगा तो जब हम 4 को इधर बेजेंगे तो के की ओर देखे less than का ही साइन रहेगा तो के less than 16 बटा 4 यानिकी के का value 4 से लेस होना चाहिए तो इसका हो गया option number D फिर यहां पर आप देखे सेट 2 में 4 number में question है चले next question क्यों बरते है जो हमारा next question है उसमें और करके दोनों question है मैंने दोनों questions ही बनाया है तो first question देख लिए जैसे पहले मैं second question कर दे रहा हूं और वाला तो इसमें क्या है एक simple सा AP दिया हूए 9 term पूछ रहा है तो T9 का value हो गया minus 15 यहां पर मैंने दिया A plus N minus 1 तो 9 term दिया हूए तो N minus 1 का value हो गया 8 9 minus 1 8 into 2 यहां पर देख रहा है plus 4 सब add होते जारा तो 8 4 जा 32 32 में से 15 चला गया तो 17 इसका उपर वाला question किस तरह से बनना था तो यहां पर देखे मैंने first term A दिया हूआ है इसमें 5 number of terms मैंने N मान लिया और D मान लिया तो 45 formula होता है TN is equal to N minus 1 into sorry A plus N minus 1 into D तो last term मैंने 45 रखा A रखा plus N minus 1 into D लगाया अब N minus 1 into D का value यहां पर हमारा हो गया 40 अब sum of N terms दिया हूए तो sum of N terms SN is equal to N बटर 2 2A plus N minus 1 into D मैंने अपलाय किया अब SN का value 400 डाल दिया N बटर 2 2A का value हो गया 5 2 is at 10 और N minus 1 into D का value 40 रख दिया तो 40 10 हो गया 50 अब यह दोनों multiply होके हो गया 800 800 बटर 50 is equal to N number of terms पुछ रहा है तो 800 बटर 50 का value हो जाएगा 16 option number D next question क्यों बढ़ते हैं बहुत ही simple सा question है point P जो है जो midpoint है इन दोनों का तो A का value क्या होगा तो simply है A निकालना है तो हमको by के coordinate से कोई लेना देना नहीं है minus 5 plus 4 बटर 2 is equal to A बटर 8 तो यहां पे देखिए value हो गया minus 1 बटर 2 is equal to A बटर 8 A का value हो गया minus 8 बटर 2 यानि minus 4 option number A यह जो question था वो set 2 में 5 number question था और यह जो question आप देख रहे हैं वो set 2 में 9 number का question है तो इसका हो गया minus 4 answer next question इसी में देखिए एक question है question number 5 इसमें देखिए यह set 2 में 6 number में question है तो इसमें number of zeros पूछरा आप बहुत ही simple question है x-axis कोई कितने जगा touch कर रहा है तो 1 2 & 3 ठीक है तो x-axis को यह touch कर रहा है 1 2 & 3 तो आप यहां पे बता सकते हैं कि इसका solution है polynomial का वो तीन इसका answer है अगर आपको इसमें कोई confusion है तो आप comment box में आके comment check कर कर सकते हैं चले next question क्यों राते हैं तो यहां पर जो मरा question है उसमें आप देख सकते हैं कि A B और C जो है जो कॉलिनियर है तो कौन सा इसमें सही होगा relation तो देखिए अगर आप इसमें distance formula यह नहीं आपका काम यहां पर नहीं बनने वाला है और अगर आपने बनाया है और आ गया है तो बहुत अच्छी बात है लेकिन आप इसको जो एरिया वाला formula उससे आप apply किजिए यह देखिए मैंने आप formula को लिख के 0 किया जब यह कॉलिनियर होते है तो area of the triangle 0 होता है तो यहां question आईए the value of यह देखिए यह set 2 में दूसरा question था तो मैंने set 2 का question यहां पर बना के रखा है set 2 का question मैं इसी के साथ अभी चल देता हूं तो इसमें कुछ नहीं है साइन 60 का value होता है cost 30 के equal तो इसको 60 करने के लिए हमको 16 चाहिए तो यहां हो गया 16 अंसर उसी तरह से यहां पर देखिए set 2 में जो question है वह है कि आप देखिए फिर से आप यहां cost 60 का value sign 30 के बराबर होता है तो इसको 60 करने के लिए 50 चाहिए तो यहां पर मैंने इसको tick out कर दिया ठीक है फिर next question क्यों राते है next question जो हमारा है उसमें यह है the pair of linear equation by देखे set 2 में भी question different था मैं अभी जैसे किया मैंने वैसे इसका कर देता हूँ इसमें no solution है और set 2 वाले में जो question है वो no solution ही होगा अब कैसे देखिए तो by is equal to 0 होता है x-axis और by is equal to minus 6 जो होता है वो x-axis के parallel जाएगा तो जब भी दो lines parallel जाती है तो इसका no solution होता है तो set 2 में भी उसी तरह से है x is equal to 0 और x is equal to minus 4 तो यह दोनो parallel चले जाएगे एक दूसरे के तो यह no solution इसका answer होगा आप देखिए next question के और चलते हैं एक बैग में 3 5, 3 red, 5 black और 7 white balls है क्या probability है इसकी कि black ball नहीं निकले तो black ball को छोड़के आपको white और red निकल सकता है तो 10 हो गया दोनों और total हो गया 7, 5, 12, 3, 15 तो 10 by 15 जो probability हमारी है वो 2 by 3 तो option number D, set 2 में यह question 7 number में है next question के और चलते हैं next question हमारा है इसमें एक figure दिया हुआ है इसमें और का भी question है मैं उसको भी बना बनाऊंगा तो ptq का value पुछ रहा है simple question आमने सामने वाला को जो साम होता है वो होता है 180 तो 115 को 180 बनाने के लिए 65 चाहिए option number D, set 2 में question question number 2 में था अब यहां देखिए इसमें और करके question है बहुत है simple question है यह value दिया हुआ है 8 यह value दिया हुआ है 5 हमसे radius पूछ रहा है तो 8 का स्क्वार 64 और 5 का स्क्वार 25 दोनों का जो subtract है वो हो जाएगा 39 का root, root over 39 option number C, set 2 में यह question उसी के और में है अब यह questions आप देख रहे है वो set 1, set 2, set 3, 3 में बस इसी 11 से लेके 15 तक है तो आप यहां पे इसको मिला ले, the distance between तो जब हम इसको subtract करेंगे तो यहां हो जाएगा 2a, 2a का square 4a square उसी तरह से 2b का square 4b square तो अगर आपने root over 4a square प्लस 4b square छोड़ दिया है तो भी आपका सही है और अगर आपने 4 common लेके उसका root करके 2 आगे निकाल दिया है और अंदर में root over a square प्लस b square छोड़ दिया है तो यह भी सही है, ठीक है, spherical ball जो है जो पिगला के तो इसका 4 answer आएगा, कैसे ही मैंने दिखाया, 8 है spherical ball 4 by 3, जो मैंने बाद में बनाया, वो 8 है, 4 by 3 pi, जो बाद में बन फिर यहां पर RQ, जो R पहले दिया हुए, उसका value हम यहां पर 18 to 18 to 8 डाल देते है, 88 कट गया, अब यहां पर बच गया, 88 चाट 64, तो 64 RQ 64 है, तो R का value हो गया 4 cm, तो हमारा 4 cm यहां पर answer है, यह कौन सा number है, तो यह एक irrational number है, यह हम root 5 को किसी भी mean से खतम नहीं कर सकते हैं, अ अब इधर देखिए EF, तो चुकि हमने बादवाले का नीचे, इसको नीचे लिया है, तो EF, तो यहां पर हो गया 24, और यहां X, तो 12 to 24, 9 to 18 cm, अब आप देखिए 10 A का value 1 है, इसका मतलब A का value जो है, वो है 45 degree, तो 2 x sin A का value हमारा कितना हो गया, हो गया, 2 x sin A का formula होता है, sin 2 2 A का मतलब हो गया, 2 A का मतलब हो गया 90, sin 90 का value 1, तो यहां पर आपने 1 दिया है, तो बिल्कुल सही है, तो यहां पर objective के सारे questions हो गया, आपको short type में किन के questions चाहिए, जल से जल comment करें, वीडियो तुरंत ही upload की जा रही है, मिलते है अपने next वीडियो में, और basic वाले भी बने store से, और उसमें आपको 7 से लेके 12 तक का पूरा पूरा दिया गया है, और जो next आपके examination है, उससे सम्मंदित और result के feed भी आप वहां से देख सकते हैं, अगर result आई CBSC की, तो सबसे पहले आपको उस site पे CBSC की result आपकी मिल जाएगी, यानि कि वहां पर किसी भी तरह का traffic नहीं ह होगा, आप CBSC की result भी वहां से देख सकते हैं, चलिए तो मिलके आपके next video में,